उत्तव प्रदेश में लगातार घटनाय हो रही है और ये घटनाय जो हो रही है वो सरकार की नाखामी की बज़े से हो रही है इंकाउंटर नई परिवाशा में हाफ इंकाउंटर और भी कई परिवाशा हैं जो सरकार ने बनाई हैं अगर इंकाउंटर से ही लॉइन ओर्डर बहतर हो रहा होता तो अभी उत्तपदेश कही आकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता जीरो टॉल्रेंस का नारा देने वाले उन्हें खुद अपने आप पर सोचना चाहिए यह administrative failure था सरकार का failure था चुलो एक शांती पूर तरीके से एक कस्वे गाओं का या आसपास के लोगों का कारकम शांती पूर से संपने नहीं करा पारेंगे उनसे लॉडर की क्या उम्मीद करेंगे आप इंकाउंटर करना और नफरत को बढ़ाबा देना यह सरकार को नया तरीका मिल गया है काम करने के यह अपनी सम नाकामी छिपा रहे है उत्व प्रदेश में लगातार घटना हो रही है और यह घटना जो हो रही है वो सरकार की नाकामी की बज़े से हो रही है सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए इंकाउंटर कर रही है इंकाउंटर, नई परिवाशा में हाफ इंकाउंटर और भी कई परिवाशा हैं जो सरकार ने बनाई है अगर इंकाउंटर से ही लॉइन ओर्डर बहतर हो रहा होता तो अभी उत्तपदेश कई आकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता जीरो टॉल्रेंस का नारा देने वाले उन्हें खुद अपने आप पर सोचना चाहिए ये एड्मिस्टेटिव फेलियर था, सरकार का फेलियर था कि जब वहाँ पर तै था, पुलिस की जानकारी में था तो आखिकार आपने शांती पूर ढंक से क्यों नहीं प्रोसेशन को ले जाने दिया या उस कारकम को संपन क्यों नहीं करा पाई जो लोग एक शांती पूर तरीके से एक कस्वे गाओं का या आसपास के लोगों का कारकम शांती पूर से संपन नहीं करा पा रहें उनसे लॉडर की क्या उम्मीद करेंगे आप और फिर ये इनकाउंटर, हाफ इनकाउंटर ये डराने के लिए हैं आप मुझसे ना नाम बताते ना कुछ बताते तब भी मैं कर सकता था कि इनकाउंटर किसका किया है इनकाउंटर करना और नफरत को बढ़ाबा देना ये सरकार को नया तरीका मिल गया है काम करने के ये अपनी सम नाकामी छिपा रहे हैं याद कीजिए उससे पहले दुनिया में कहीं ऐसा होता हो कि जब पहले इनकाउंटर पर सवाल उठाओ मंगेश पर तो सरकार कहते है क्योंकि हमें बैलेंस करना है तो उसमें छत्रीय को भी मार दिया तो ये कहां का लॉइन ओर्डर है कहां कि ये विवस्था है जहां पर आप बैलेंस करने के लिए किसी की जान ले रहे है और सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए खासकर इस तरह के इनकाउंटर कर रही है जो घटना हुई दुखत हुई जो घटना हुई दुखत थी और ऐसी घटना समाज में न हो जो वहाँ पर फेलियर था हमारे साथी ये पूछ रहें कि आप क्या करते या क्या परिवार से मिलेंगे जो दुखी परिवार होगा उसको नियाय दिलाने के लिए हम लोग काम करेंगे लेकि सवाल ये वही खड़ा हो आता है कि सरकार की नजर में भेदवाम नहीं होना चीए सरकार जो अंग्रेजों ने कभी नारा दिया था डिवाइड एन रूल सरकार उसी पर काम कर रही है डिवाइड एन रूल ये आम लोग जानते हैं आम लोग ये बात जानते हैं और आप तो पतकार लोग हैं वुद्जी भी हैं और पड़ोसी जिले का मामला है आम मुझसे बहतर जानते होंगे कि ये घटना हुई नहीं है घटना कराई गई है और कराई गई के लिए दोशी कौन होगा अगर जान गई है किसी की भी हम दुख में शामिल हो सकते हैं मुख्वंधी जी मिल सकते हैं लेकिन कराई किसने हैं इस पे आप लोग बहतर जानते होंगे यहां एक कोई पतकार ऐसा नहीं है जो न जानता हो कि ये घटना रोखी जा सकती सी किसी की जान नहीं जाती अगर जान गई है हम दुख बाटने से ज़्यादा जो आज सरकार भी दुख माट रही है सरकार को इस बात पर दुख करना चीए था गढ़ना क्यों हो गई होनी नहीं चीए थी अगर दुख बाटने से बाटने के लिए डायल हंडर से लेकर के और सुबधाय दी कई कारेले इन पुलिस के पास नहीं थे वो कारेले दिये कई इंफरसेक्चर के काम के सरकार ने लेकिन जो पुलिस का तरीका हो गया है जब कभी भी जाँच होगी बहुत से दोसी लोगों के खिलाब करवे होगी जेल भी जाएंगे और आपको तो वो दिन भी याद होगा जिस समय अख़वार में निकला दा है इसी प्रदेश के इसी सरकार के सबसे पहले डीजीपी उन्होंने कहा कि ये पुलिस जो आज़ इंकाउंटर कर रही है कल इनके साथ कोई ख़ड़ा नहीं दिखाई देगा जो इनकी सरकार के पहले डीजीपी हो और इन पर सबाल ख़ड़ा कर रहे हो कि ये जितने भी इंकाउंटर हो रही है ये हत्या हो रही है इसलिए उन्होंने का कि जो लोग ये हत्याएं कर रहे हैं एक दिन ऐसा आएगा जब इनके साथ कोई खड़ा नहीं होगा और मुझे सुनने में यहां तक आया है आप बहतर बताना इस बात को कि जिस वेक्ति ने पहला वीडियो वाइरल किया उस प्रसेशन का उस पतकार के हाथ या पैर में बहुत चोटे आई हैं उसमें बीजेपी के लोगों ने उसे बहुत मारा है अगर बीजेपी के लोग पतका को जेल भिजवारे जूटे मुकदमे में तो समझे क्या छिपा रहे हैं कुछ तो छिपा रहे ना अरे मुख्वंधी जी से जो मिलाया हो उसे क्या मुआपजा क्या नौकरी की बात करें हम अजब बताइए मुख्वंधी जी के साथ जो दो घंटे गुजरा वक्त गुजा रहा हो उन्हें तो सरकारी नौकरी देनी चीए और फिर जो फेक इंकाउंटर में निकलेंगे उनके उनको क्या नौकरी देंगे